दोस्तों, Dabur एक ऐसा नाम आज जो देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक अपनी पहचान बना रहा है। लेकिन दोस्तों, इसकी शुरुआत इतनी आसान नहीं थी। इसको एक वैद्य ने साइकिल पर अपने प्रोडक्ट को बेचकर इसको शुरू किया था और आज इसको लगभग एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा की कंपनी बना दिया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसकी कहानी जानेंगे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। दोस्तों, ये बात है साल अठारह सौ चौरासी की। अठारह सौ चौरासी में कोलकाता में बी एस बर्मन नाम के एक वैद्य होते थे और वो देसी जड़ी बूटियों को कूटकर उनसे देसी दवाई बनाया करते थे, क्योंकि वो दौर ऐसा था जहाँ पर भारत में हैजा और मलेरिया जैसी बीमारी आम थी और ये बीमारी ऐसी थी जिनका इलाज भी आसानी से संभव नहीं था। उस टाइम पर इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी भी नहीं थी और ना ही दवाइयाँ थी जिनको लेकर एकदम से इंस्टेंट आराम दिया जा सके। इसलिए ये बीमारी हैजा और मलेरिया जैसी साधारण सी बीमारी भी उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बीमारी हुआ करती थी। और बी एस बर्मन देसी जड़ी बूटियों से इन्हीं बीमारियों के इलाज के लिए देसी दवाइयाँ बनाया करते थे। इनकी दवाइयाँ काफ़ी अच्छी थी, लोगों को काफ़ी आराम पहुंचाती थी और काफ़ी सस्ती भी थी और लोगों का जड़ी बूटियों में देसी चीज़ों में विश्वास भी था, इसीलिए इनकी दवाइयों को लोग ज़्यादा खरीदने लगे और इन पर विश्वास भी दिखाने लगे। लेकिन फिर इनका कारोबार धीरे धीरे बढ़ने लगा और लोगों को काफ़ी फ़ायदा होने लगा और फिर ये साइकिल पर रखकर अपनी दवाइयों को लोगों के घर घर तक पहुंचाने लगे, जिससे लोगों को भी काफ़ी फ़ायदा होने लगा। और धीरे धीरे अठारह सौ छियानवे के आने तक इनके प्रोडक्ट इतने लोकप्रिय हो गए, इतनी इनकी प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ गई कि ये उनको घर पर नहीं बना सकते थे। इसीलिए इन्होंने एक फैक्ट्री खोलने का निर्णय किया और ये अपने प्रोडक्ट को फिर एक छोटी सी फैक्ट्री में वहाँ पर बनाने लगे। फिर इन्होंने अपनी इस कंपनी का नाम रखा Dabur, क्योंकि नाम रखना भी ज़रूरी था, प्रोडक्ट की पहचान भी ज़रूरी थी, इसीलिए इन्होंने अपनी जो कंपनी थी उसका नाम रखा Dabur. Dabur basically doctor Burman के नाम से ही निकला था। Dabur मतलब कि डॉक्टर का डा और बर्मन का बर, Dabur. इन्होंने अपने नाम से ही कंपनी का नाम Dabur रखा, जो कि बाद में जाकर काफ़ी फेमस भी होने वाली थी। हालांकि उनको उस टाइम पर नहीं पता था कि ये जो आज मैंने ब्रांड बिल्ड किया है ये आगे जाकर कितना दुनिया में नाम कमाएगा। लेकिन फिर 1907 में एक बहुत बड़ा झटका लगा। बी एस बर्मन की 1907 में मृत्यु हो गई और वो अपना सारा कारोबार अपने बेटे सी एल बर्मन को सौंप गए। सी एल बर्मन भी जानते थे कि उनके पिताजी ने उनको बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है और अब उनकी जिम्मेदारी थी कि Dabur के साम्राज्य को और भी अधिक ऊंचाइयों पर ले जाना। इसीलिए उन्होंने अपनी रिसर्च टीम का गठन किया और अपनी एक लैब बनाई, जहां पर उन्होंने नए नए प्रोडक्ट के लिए शोध करना शुरू किया और शोध करने के बाद अपने पोर्टफोलियो में नए नए प्रोडक्ट ऐड करना शुरू किया। धीरे धीरे कंपनी एक से एक लगातार प्रोडक्ट बनाती चली गई और कंपनी ने हर वो प्रोडक्ट बनाए जो लोगों की बेसिक नीड्स थे। और इन्होंने प्रोडक्ट को बनाने के लिए नई नई मशीनों को मंगवाया, नई नई मशीन के द्वारा आधुनिक प्रोडक्ट तैयार किए, जिससे प्रोडक्ट की क्वालिटी और उसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा होता था। इसीलिए लोग Dabur के प्रोडक्ट को काफ़ी पसंद करने लगे और इनके प्रोडक्ट जो पहले से ही काफ़ी अच्छे थे, लोगों का विश्वास जीत रहे थे, अब वो प्रोडक्ट और भी क्वालिटी उनकी बेहतर हो चुकी थी, इसलिए लोग उनको अब और भी ज़्यादा बढ़ चढ़ कर उनको खरीदने लगे थे। अब Dabur कंपनी धीरे धीरे ग्रोथ करने लगी थी और उनके प्रोडक्ट भी अच्छे खासे चलने लगे थे। लेकिन तभी 1960 के दशक में इन कंपनी को एक और झटका लगा। 1960 के दशक में कोलकाता में ट्रेड यूनियन में काफ़ी डिस्प्यूट हो गया, जहां पर जो कर्मचारी वर्ग था वो बड़ी बड़ी कंपनियों को अपना शत्रु समझने लगा, या वहां पर एक तरह से ऐसी छवि पेश की गई कि कंपनियाँ जो छोटे निम्न वर्ग के लोग हैं उनका शोषण करती है, इसीलिए जो मजदूर थे वो कंपनियों के खिलाफ हो गए और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट होने लगे। इसलिए काफ़ी सारी बड़ी कंपनियाँ जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या और भी बड़ी सारी जो कंपनियाँ थी उन्होंने भी अपने ऑफिसेज कोलकाता से शिफ्ट कर कर दूसरे शहरों में लगाने शुरू कर दिए, क्योंकि वहाँ पर काम करना उतना आसान रह नहीं गया था। इसीलिए Dabur ने भी अपना जो ऑफिस था उसको शिफ्ट दिल्ली में कर दिया, क्योंकि कोलकाता में इनके लिए भी परिस्थितियाँ ठीक नहीं थी। और वहाँ पर फिर धीरे धीरे ये कंपनी के नए नए प्रोडक्ट बनाते रहे और जो कि इनके अच्छे खासे डिमांड में भी होते थे। धीरे धीरे कंपनी ग्रो करती चली गई, लेकिन फिर भी इनकी ग्रोथ उस तरह से नहीं हो रही थी जैसा इन्होंने एक्सपेक्ट किया था, क्योंकि इनका पूरा परिवार ही उस वक्त तक Dabur कंपनी को चलाता था। सी एल बर्मन और उनके दो बेटे रतन और पूरन, ये सब मिलकर ही कंपनी को चलाते थे। एक तरफ जहाँ रतन ये देखते थे कि कंपनी की मार्केटिंग अच्छे ढंग से हो, तो वहीं दूसरी तरफ पूरन ये देखते थे कि जो भी प्रोडक्ट है उसका उत्पादन ठीक हो और कितनी मात्रा में हो, ये सब ये सुनिश्चित करते थे। और ये पूरी फैमिली Dabur कंपनी को चलाते आ रहे थे। लेकिन फिर इन्होंने सोचा कि हम जिस तरह से चाहते हैं उस तरह से ग्रो कंपनी नहीं कर पा रही है, इसलिए इन्होंने एक साथ बैठकर ये सोचा कि हमसे ऐसी क्या गलती हो रही है जो हमारे प्रोडक्ट तो चल रहे हैं लेकिन फिर भी हम उस तरह से ग्रो नहीं कर पा रहे जिस तरह से हमको करना चाहिए। और यही जानने के लिए इन्होंने विशेषज्ञों की राय जानने का भी फैसला किया। Global firm McKinsey and company ने इनको एक राय दी कि जितने भी Dabur कंपनी में टॉप लेवल के जो अधिकारी हैं उनको आपको या तो बाहर से प्रोफेशनल्स को लाना होगा या कंपनी में ही जो उस फील्ड में प्रोफेशनल्स हैं उनको उठाकर टॉप लेवल पर पहुंचाना होगा, क्योंकि वो टाइम एक ऐसा था जहां पर सभी कंपनियों में जो भी परिवार होते थे या उनके रिलेटिव होते थे वही बड़े-बड़े पदों पर होते थे और जो फैसले लेते थे वो सब वही लेते थे। हालांकि ये राय Dabur के लिए काफ़ी अटपटी थी, क्योंकि उस टाइम पर कोई भी ऐसा नहीं था कि जो बाहर से प्रोफेशनल को लाकर अपनी कंपनी पर बैठा है। लेकिन बर्मन ने यह फैसला किया कि हमको बाहर से विशेषज्ञों को लाकर जो भी उस फील्ड के प्रोफेशनल्स हैं उनको लाकर बैठाना होगा और वही ये निर्णय करेंगे कि कौन सा प्रोडक्ट बनना है, कितनी मात्रा में बनना है और कहाँ कहाँ पर इसकी सप्लाई की जाएगी। ये सब डिसीजन वो प्रोफेशनल्स ही लेंगे। और फिर इसीलिए 1988 में Dabur में बाहरी लोगों को टॉप लेवल पर बैठाया गया और इसी का नतीजा था कि सन 2000 के आते आते कंपनी का जो टर्नओवर था वो लगभग 1000 करोड़ से भी ऊपर का जा चुका था। फिर कंपनी नए नए प्रोडक्ट को बनाती रही और उनको मार्केट में उतारती रही। Dabur का जो नाम था, उसका फेम था, उसका फ़ायदा उसके प्रोडक्ट को भी मिलता था और ऐसा नहीं है कि प्रोडक्ट में भी कोई कमी होती थी, प्रोडक्ट भी काफ़ी अच्छे होते थे, उनकी क्वालिटी भी अच्छी होती थी, इसीलिए वो बाज़ार में अब तक डोमिनेंस भी कर पा रहे हैं। और फिर Dabur लगातार दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करता चला गया, नए नए प्रोडक्ट को बनाना, उसके प्रोडक्ट की रेंज काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी और उनको एक साथ में लेकर चलना काफ़ी मुश्किल हो चुका था, इसीलिए उनको तीन हिस्सों में बांट दिया गया। सबसे पहला जो हिस्सा बना वो था Dabur हेल्थ केयर, दूसरा था Dabur फैमिली प्रोडक्ट और तीसरा था Dabur Ayurvedic प्रोडक्ट। इन तीनों ही कैटेगरी में फिर ये अलग अलग अपने प्रोडक्ट बनाकर उनको मार्केट में बेचने लगे। और इनके प्रोडक्ट का सफल होने का एक ये राज भी था कि इन्होंने सभी तरह की जो कस्टमर की बेसिक नीड्स थी, लोगों की जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ थी, लोगों के रोज़मर्रा की चीज़ें थी, उनको सभी चीज़ों को बनाने पर फोकस किया। ऐसा नहीं है कि कोई भी एक चीज़ में अपनी एक्सपर्टीज़ कर ली, उन्होंने सभी प्रोडक्ट को बनाया, लेकर छोटी से छोटी हाजमोला कैंडी तक लेकर टूथपेस्ट, साबुन, शैम्पू, हर तरह के प्रोडक्ट लोगों के लिए बनाए, जिससे कि वो लोगों की ज़रूरतों को पूरा कर सके और Dabur एक इतना बड़ा नाम बन सके। और फिर Dabur कंपनी यहीं नहीं रुकी, इन्होंने साल 2005 में ओडोनिल जैसे हाइजीन प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी वलसरा ग्रुप को भी 143 करोड़ रुपए में खरीदा और उसके खरीदने के केवल एक साल बाद ही इनका जो टर्नओवर था वो भी लगभग दो मिलियन डॉलर के पार पहुंच चुका था। और फिर इन्होंने सन 2008 में फेम केयर फार्मा को भी खरीद लिया। और फिर ये यही नहीं रुके, इन्होंने साल 2010 में अपनी पहली विदेशी कंपनी हॉबी कॉस्मेटिक्स को भी खरीद लिया और उसके बाद भी इन्होंने काफ़ी सारी कंपनियों का अधिग्रहण किया और हाल ही में इन्होंने बादशाह मसाले को भी खरीद लिया है। अब बादशाह मसाले से खरीदने से इनको फ़ायदा ये होगा कि मसाले का जो सेक्टर था पूरा, अब उसमें भी Dabur कंपनी अपनी धाक जमा पाएगी। जहाँ पर Dabur की अपोजिट कंपनी है जैसे कि पतंजलि, वो हर तरह के प्रोडक्ट बनाती थी और मसाले में भी उसका कारोबार था, लेकिन Dabur अब तक मसाले कारोबार में नहीं उतरी थी। लेकिन अब ये बादशाह मसाले को खरीद कर मसाला कारोबार में भी उतर चुकी है और जल्द ही ये मसाले मार्केट की भी नंबर वन कंपनी बन जाएगी। और इसी तरह आज Dabur के 250 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट ऐसे हैं जो मार्केट में हमेशा ही पॉपुलर प्रोडक्ट बने रहते हैं और उसी के दम पर आज कंपनी का टर्नओवर एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का है और इसमें लगातार कंपनी धीरे धीरे ग्रो ही करती जा रही है। और अब ये और एक और नया सेक्टर इसमें मसालों का जुड़ गया है तो कंपनी और भी आगे जाएगी, ये तो तय है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।